नमस्कार दोस्तों, अगर आपका भी खाता india post payment bank में है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगी। दोस्तों, जैसे अपना India post payment bank application को जैसे आप लॉगिन करने के लिए एमपिन अपना डालते हैं तो इस तरीके से इसमें से एक आपके नोटिफिकेशन आता होगा आपके पास, जिसमें जिसमें लिखा होगा invalid MPIN two more attempt left, मतलब आप दो बार और प्रयास कर सकते हैं। गलत एमपिन के कारण आप सिर्फ दो बार और प्रयास कर सकते हैं लॉगिन करने के लिए। क्यों हो रहा है दोस्तों ये समस्या आप लोगों के लिए बहुत बड़ी होती जा रही है, हर बार ऐसा देखने को मिल रहा है। तो ये वीडियो खासकर आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल होगी, तो वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार वीडियो के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए आज के इस video me apko ham step by step दिखाएंगे कि आखिर समस्या क्यों आ रही है, कैसे इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए आपको लेकर चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों हम आ जाते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ अपने india post payment bank के एप्लीकेशन पर क्लिक करते हैं। हमारा कुछ इस तरीके से इंटरफेस दोस्तों यहाँ पे आता है और देखिए यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल रहा है फॉरगॉट एमपिन का और यहाँ एमपिन वाला ऑप्शन मिल रहा है। तो आपको जब लॉगिन करना होता है तो अपने आप एमपिन वाले ऑप्शन में यहाँ पे पिन डालते हैं अपना जो पिन आपने बनाया है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे पिन डालते हैं बता बताता है, हर बार यही बता रहा है कि invalid MPIN two more attempt left. तो ऐसा क्यों बता रहा है? तो देखिए यहाँ पे जैसे हम अपने एमपिन को डालेंगे, जैसे एमपिन को डालेंगे, ये देखिए invalid MPIN two two more left more left. दोस्तों इसी तरीके से आता होगा ना। तो यहाँ पे और इसके बाद यहाँ से एक नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा एसएमएस पे। देखिए वहाँ पे इस तरीके से एसएमएस पहुँचता होगा आपके पास। In attempt to login to your IPPB mobile app failed due to incorrect MPIN after two failed login attempt, मतलब दो बार आप प्रयास जो है आपका फेल हो चुका है। Your app service will be locked. इसके बाद आपकी जो है सर्विस वहाँ से लॉक कर दी जाएगी और एक आपके पास मेल पहुंचेगा, उस पर भी यही नोटिफिकेशन दिखाई देगा। वहाँ पर जैसे हमने दो बार डाला एमपिन को तो बता रहा है invalid MPIN two more attempt, मतलब दो बार से ज़्यादा आप प्रयास कर चुके हैं, अगर आप तीसरी बार कोशिश करेंगे तो यहाँ से आपका अकाउंट लॉक कर दिया जाएगा। तो दोस्तों सही बात बता रहा है, जो इंडिया पोस्ट पेमेंट का एप्लीकेशन नोटिफिकेशन दे रहा था वो सही दे रहा है, क्योंकि मैंने दो तीन बार ऐसा किया है। और दिक्कत जानते हो कहाँ पे होती है, जैसे चलिए एक बार करके दिखाते हैं। जैसे यहाँ पे एमपिन मांग रहा है, हम इस बार सही एमपिन डालते हैं अपना। तो ऐसे हमने देखिए सही एमपिन यहाँ पे डाला, हमारा अकाउंट जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। देखिए हमारा अकाउंट नंबर यहाँ से जो है आईडी हमारी ओपन हो चुकी है एप्लीकेशन की। तो दोस्तों यहाँ से इस तरीके से ओपन हो चुकी है। तो दोस्तों क्या होता है कि जब हमने आपको कई बार बताया कि आप जितनी बार वहाँ पे एमपिन आप बनाएंगे तो दोस्तों करना क्या है आपको, अगर इस तरीके से आ रहा है एमपिन, आप अगर आप तीसरी बार में भी डाल देंगे तो वहाँ से क्या होगा कि आपका अकाउंट यहाँ से लॉक कर दिया जाएगा, अकाउंट लॉक हो जाएगा, आपके पास इसमें आ जाएगा।
उसके बाद आपको 24 घंटे तक आप कुछ नहीं कर सकते। 24 घंटे बाद दोबारा आप अपनी एप्लीकेशन को पूरा जो है इसको रिस्टोर कर देना है, मतलब अनइंस्टॉल कर देना है। दोबारा से इसे अगर कुछ नहीं कर सकता अनइंस्टॉल कर दीजिए, उसके बाद इंस्टॉल कर लीजिए दोबारा में, दोबारा में कर लीजिए और दोबारा में नए प्रोसेस से आपको सेम प्रोसेस वही करना है। Account number, customer ID, date of birth, mobile number इतना डाल कर रजिस्टर करेंगे और सारा प्रोसेस उसी तरीके से करना है। और बाकी पाँच जो आपके सिक्योरिटी क्वेश्चन है सेम सेम वैसे आपको भरना है। उसके बाद जब एम पिन सेट करने का नंबर आएगा तो देखिए एम पिन सेट करने में क्या दिक्कत हो रही कि ऐप जब जब आप अपना एम पिन सेट करते हैं तो अपना जो एम पिन फोर डिजिट का सेट करते हैं उस एम पिन को आपको ऐसा बनाना है कि जितनी बार जब से आप एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं उतनी दिनों में कभी आप उस एम पिन को बनाया नहीं हो, मतलब बिल्कुल न्यू होना चाहिए दोस्तों। कि जैसे आप डबल नाइन डबल नाइन दो बार कर देते हैं तो वहाँ पर डबल नाइन डबल नाइन करने के बाद ऐसा नहीं होगा, एक वर्ड आपको चेंज करना है, इधर का उधर, उधर का इधर, किसी भी तरीके से करना है। मतलब कि आपका एम पिन जो है वो पास्ट में आपने कभी भी बनाया नहीं हो, ऐसा एम पिन आपको हर बार डालना। जितनी बार आप इसे लॉगिन किए हैं, दोबारा से अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल किए हैं और जैसे लॉगिन किए हैं एप्लीकेशन को, तब से आपको बार बार चेंज करना है। अगर इस बार कर रहे हैं तब नया बनेगा, उसके बाद अगर एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करते हैं तब नया बनेगा। अगर इंस्टॉल नहीं अनइंस्टॉल नहीं करते हैं उसके बाद भी जब एम पिन आपको डालना तो जो आज बनाए हैं वही पड़ेगा। जैसे हमारा एम पिन ये पड़ा है तो आज हमने इसको डाला, हो गया। अगर आप एप्लीकेशन को यहाँ से अगर हम इसे अनइंस्टॉल कर देंगे तब जब नए प्रोसेस से सारा कुछ डिटेल्स फिल करेंगे वहाँ पर, तब नया एम पिन हमें डालना होगा। ये आपको बात बहुत ध्यान से डालना है, ध्यान करके अपने एप्लीकेशन को इंस्टॉल दोस्तों करना है, यहाँ पे लॉगिन करना है। बस यही समस्या आ रही है जिसकी वजह से आप लोग बार बार धोखा खा रहे हैं, आपको प्रॉब्लम आ रही है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने जो है इंस्टाग्राम का लिंक दे देंगे, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद हमें सेंड कीजिए और हम आपकी हर एक प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश वहाँ पे करेंगे अगर समय मिला हमारे पास तो। जो भी दिक्कत आ रही, क्योंकि आपको ही करना है, हम आपको सिर्फ रास्ता बताएंगे, बाकी करना आप ही को पड़ेगा। तो इस तरीके से आप नए प्रोसेस से दोबारा सारा डिटेल डाल करके एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करके दोबारा से बनाइए और अपने एम पिन को ऐसा बनाइए जो आपने अभी पिछली बार में कभी बनाया ना हो, बिल्कुल न्यू बनाना है आपको, आपको ये प्रॉब्लम नहीं आने वाले हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर दिक्कत होगी तो आप इंस्टाग्राम पर हमें जो है डीएम कीजिए और हम आपका सारा रिप्लाई वहाँ पे दे देंगे दोस्तों। तो इस तरीके से आप अपने एप्लीकेशन की सारी डिटेल्स इस तरीके से ठीक ठाक फिल करके दोबारा लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि हमारे जो आपकी जानकारी बताई अच्छे से आपको समझ में आ गई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले।